तो आज मैं बनाऊंगे ट्रुपल लेयर सैंड़िच जिसमें मैं किसी भी योनीज का या चीज का बटर का यूज नहीं कट लूँगी बटर के जगे में ले लूँगी अपना घी सबसे बैस तो बस यहांप तयारिया हैं मैं पारी पारी तम पाई चॉप प्याज कट कर रही ह संविच बनाऊंज की रैस्पी आगे शुरू करते हैं तो फस्त लेयर में मैं यूज करूंगी यह हमारे पास उबला हुवा बंदगोबी और बारी कट हुआ प्याज और यह है मेरे पास उबले हुए स्वीट कॉन और हरी मिर्च पहले लेना है बंदगोबी वाली लेयरिं वाइट सॉस मैं रेली हूँ दो से तीन चमच अब कर देजिए इन सभी क्वच्चे से मेक्स यह कम लगे आपको तो और ज्यादा मिला लीजेगा वाइट सॉस अभी सर्थिया है तो आप घर में फ्रीज में स्टोर भी कर सकते हैं बहुत आराम से फर्स स्टफिंग होगी है चलते हैं हमारी सेकंड के तरफ इसमें भी हम लाएंगे सॉल्ट आपको कमी रखना है वाइट सॉस में भी है काली मेच सीजनिक अब कर देजिए इन सभी को भी अच्छी से मेक्स और वाइट सॉस एट कर लीजिए इसमें एक चमची काफी है यह था एक चमची काफी है अब इसको भी कर लीजिए अच्छे से मेक्स बोद स्टफिंग इस रेड़ी पहले में लगा लीजिए बंदगोपी वाली लेयारे इस तरीके से फिर इसमें रख दीजिए ब्रैट अब लगा लीजिए स्वीट कॉन वाली अब इसको भी कर दीजिए कवर और इसको सेक लेंगे गी की मदद से तो इस पर लगा लीजिए घी मैंने लगा दिया इसको पहले आक साइट से सेक लीजि अच्छे सेघ मैं दूसरी साइट भी में लगा देती हूं इस तरीके से सिलो माच में ही सेक किए भी में, तो जिसिए एक साउट से हलका होजाए, आपको परट लेना है यह देखिए, याद रखना है कि सारे ब्रेट के जो कॉनर्स है हो एक सी मिलाएगा, अब इसको अचे से प्रैस करें लिए हलके हलके तो इसको दबा प्रेस करकर करके अराम से गर्षोब कर ये ये हो गया है चलिए सब करते हैं तो ट्रिपल लेयर सेंड़िच है रेडी कर लेते हैं इसको कट इसको क्रिस्पी है ये बहुत ही अराम से इसको कट करिये ये देखे ये देखे है है न क्रिस्पी ये देखे होप यू लाइक इट प्लीज गाइस पसंद आता है प्लीज लाइक करिये थैंक्स फर वाचिंग बाई